तो हमारा कौन सा लेक्चर चल रहा है ये सेकेंड लाश्ट लेक्चर आप सिक्यूरिटी वैलिविशन क्योंकि मुस्किल काम जूत था वो कल ही कर चुके है तो कुछ बहचा नहीं है पिछली क्लास में या पिछले रिविजन वीडियो में हमने क्या क्या सिखा हमारा कौन सा रिविजन चल रहा है बात चल रही है सिक्यूरिटी वैलिविशन की और बात ये भी चल रही थी कि हम एक भी कोश्चन नहीं छोड़े है हाला कि रिविजन में सेलेक्टेट कोश्चन करवाने चाहिए पर मुझे ऐसा लगता नहीं जब कर ही रहे हो रिविजन तो ढंक से हो जाए मतलब रिविजन करने के बाद ये ने लगे कि ये कोशन छूड़ गया इसलिए टाइम ज़ादा लगेगा और लग ही रहा है लग जाए तो लग जाए यार बात सिंपल सी है जब हम चार घंटे दे रहा है रिविजन को तो एक घंटा और सही एटलिस्ट पूरे कोशन तो कवर हो तो पिछले रिविजन वीडियो में क्या-क्या पढ़ा था एक तो discussion हो गया था हमारा bond intrinsic value of bond ठीक है दूसरा जो discussion हुआ था intrinsic value of bond के अलावा bond yield, yes, bond yield में एक पढ़ा था realized YTM और एक dirty price और clean price पढ़ा था actually problem क्या है कि dirty price और clean price का एक ही कोशन है और वो ही कोशन आता है तो बस मैं यह कह रहा हूँ कि जिन topics के एक ही कोशन से please उसको नहीं छोड़ोगे क्योंकि यार IC institute अभी वही काम कर रहा है जिन topic के एक एक कोशन है बस उसी को उठा कर दे देता है तर उसके बाद क्या पढ़ा उसके बाद हम लोगों ने बढ़ा bond risk price risk और reinvestment rate risk और उसमें क्या पढ़ा duration bond duration में क्या पढ़ा था effective duration और modified duration exam के लिए कौन से important था modified duration ठीक है सर उसके बाद क्या पढ़ा था उसके बाद convexity important है एक ही कोशन है करके जाना है convexity के बाद क्या पढ़ा सर convexity के बाद पढ़ा हमने bond immunization ठीक है मतलब bond portfolio ठीक है सर वो भी हो गया bond immunization के बाद क्या पढ़ा था सर हम लोग ने bond immunization के बाद हमने पढ़ा था convertible bonds ठीक है उसमें conversion value, floor value, conversion premium downside percentage of downside risk के यह सब पढ़ा था एक topic दो topic bonds के और बजगया थे क्योंकि equity में कुछ है ही नहीं तो bonds के दोनों topic थोड़ा अच्छे से कर ले एक तो पढ़ा था bond refunding हलाकि आसान है उसके तो मेरे question यूट्यूब में डले हुए है और bond refunding के अलावा क्या था bond refunding के अलावा term structures, bootstrapping ऐसा कुछ है वो आगे पढ़ेंगे बात समझेंगे तो start करते है भगवान का नाम लेकर और यह चल रहा हूँ कि आज हमारा मुझे ऐसा लगा recording नहीं हो रही है आज हमारा खतम होने वाला है security valuation बड़ा topic है सर इसके बाद revision आएगे कि corporate valuation आएगा और merger आएगा और 10 से पहले पहले आएगा मैंने यह बात कि date नहीं बता सकता पर 10 से पहले पहले दोनों topic आजाएगे corporate valuation और merger चलो तो topic का नाम क्या है सर टॉपिक का नाम जो आगे पढ़ रहे हैं वश टॉपिक का नाम है option embedded bonds option embedded bonds होता क्या है option embedded bonds होता क्या था ऐसे बोलोगे तो ज़्याद अच्छे समझे इसे bonds जिसमें options available है options या तो company के पास available है या तो investor के पास available है options सर ऑप्संस कैस किस टाइप का ऑप्संस एक option समझ रहा हूँ जिसको मैं बोल रहा हूँ callable bonds call option तर वो क्या चीज होता है वो होता है कि company ने bonds issue किया yes जिब company ने bonds issue किया उसमें वाकी पैसों की ज़रुरत थी तो 15% पे bonds issue कर दिया और अपने bond holder को बोल दिया कि चलो यार 10 साल या पनलांग टम bonds होते हैं 15 years तक हम आपको 15-15% देंगे ठेंशन कतम company के पास पैसे आगे पैसों की ज़रुरत भी थी हो सकता कि हमने ज़्यादा rate पे कर दिया होगा या फिर उस समय वह ये rate रहा होगा और टोटल पिरियट कितना था टोटल पिरियट था 15 years जीरो और करीब पास साल पीता तो हम company हम है company हम देते जा रहा है पास साल बाद market में 10% rate हो गया इट मींस rate of interest कम हो गया market में rate of interest 10% हो गया जबकि company हमको 15% देने की बात की है और टोटल 15 years तक देनी वाली है अभी तो पाची साल बीता है इट मेंस हमको तो 15% मिलेगा ही मिलेगा investors खुस है बहुत परिशान कौन है परिशान है company क्यों परिशान है बैटे फस गई न कंपनी ने 15% पर पैसे आपसे उठाया है जबकि जब 5 साल बीत गया और agreement भी हो गया कि 15 साल तक हम आपको 15% देंगे लेकिन problem कहां आ रही है problem ये आ रही है कि company को अब सस्ते दामों पर कम rate पर पैसा मिल सकता है 10% पर जब 10% पर मिल सकता है तो यार हमने तो सिर पकड़ ली हमने क्यों उठाया था 15% पर कुछ हो सकता है कि हो सकता है तर क्या हो सकता है ये वैसे interest rate risk management भी एक तरीका था पर यहां bonds के हिसाब से बात किजिए कि company जब ऐसा risk है तो एक काम कीजिए जब आप bonds issue करते है थीक है तो उसी समय के agreement कर लिया किजिए अपने bonds holder से कि हम एक समय के बाद चाहो तो maturity है 15 साल पर एक समय के बाद 4-5 साल के बाद आपको हम पैसे वापस कर सकते bonds को call कर सकते callable bonds अच्छा एक option रख दीजिए किसके point of view से बात करो मैं company अपने फाइदे के लिए एक option डाल सकती है एक agreement में कुछ लिख सकती है कि company चाहे तो bonds का पैसा वापस कर सकती है इसे बोलते bond refunding और यहां से question आती इसलिए मैंने इसको थोड़ा अच्छे से ज्यादा time लिया समझाने है यह company option कब exercise करेंगी साथ जब market में कम rate पे interest मिलेगा तब ऐसे एक putable bonds होता है और ऐसे ही extendable bonds होता है पर मैं callable bonds की बात करूँगा वो जाता अच्छा callable bond is long term fixed coupon rate where company has right to call touch bonds यह call उस टाइप का call हो गया ना जो हम पढ़ते थे यह उसी टाइप का जो option में पढ़ा था ना call option call option कब exercise करते हैं और उस पर मज़ जाओ ने तो फिर concept हमारा खतम हो जाए अभी जैसे तेसे समझ में आगे call option यहां कब option exercise होगा जब interest market में कम हो जाएगा call option तो price बढ़ने पर भूल जाओ उस call option को derivative में ने तो परिशान हो जाओ लोजिक में आपको थे दिया example number 17 है face value 1000 coupon है 12% years है 15 years और features है callable bonds company जब जब भी bonds call करती है bonds older तैयारी क्यों होगे तवाल है क्या bonds older ऐसे bonds लेने के लिए तैयार हो जाएगे पहली बात दो वज़ा है क्योंकि rate of interest ज़्यादा दे रहा हूँ मैं तो company तैयार हो जाएगी दूसरी वज़ा यह है कि मैं लालच दूँगा कि भाई साब ऐसा है कि अगर मैं 5 साल बाद bonds को call करूँ मैं अगर 5 साल बाद आपको पैसे वापस करूँगा bonds holder तो ऐसा नहीं कि 1000 दिया तो 1000 ही वापस करूँगा मैं आपको ज़्यादा पैसे वापस करूँगा इसका मतलब सर्थ जब bonds refund होगा तो premium पर refund होता है यस दस साल बाद 1150 दूँगा अगर दस साल बाद call करूँगा तो और अगर पूरा period है तो 1000 हो जाएगा तो आपसे एक तो ये कभी आया नहीं है yield to call YTC निकालना है और yield to maturity निकालना है अगर आप first year का YTC निकाल रहा है तो यहाँ 1200 लिख देना पर यहाँ period कितना आएगा period सर्फ पास साल हो जाएगा अगर 10 year का YTC निकाल रहा है YTC मतलब yield to call और यहाँ कितना लिख देना 1200 लिख देना पस period यहाँ कितने से होगा बस इतना ध्यान रखना कि यहाँ 1200 है तो period divided by 5 हो जाएगा और 1150 हो जाएगा और ग्यारा सो पचासे तो 10 हो जाएगा बाकी कुछ निए वाईटीम निकालना आपको आता है यह वाला question नहीं आता जो मैंने example करवाया लेकिन bond refunding का question आता है टूटल मिला कर दो question हमको बनाने पड़े के question number 40 अच्छा question discuss करे yes sir क्या होता था sir इस चलो बात करे time लगेगा यार यह capital budgeting type के questions है actually हाँ sir इसको मैं बनवाऊंगा तो नहीं पर समझाने में भी time लगेगा company ABC है और 300 million के bonds already issue किया था 12% पर outstanding का मतलब already issue किया तो यह ABC है और इन्होंने already issue किया हुआ है old bonds उसको old bonds बोल रहा हूं 300 million 300 million rate of interest कितना है 12% ठीक है ओके sir और अभी भी life कितनी बाकी है अभी भी life 6 साल बाकी है ठीक है मतलब हमें 6 साल तक in bonds पे 12% देना पड़ेगा जी क्योंकि market में interest rate काम हो रहा है कितना हो रहा हूँ नहीं बताएं तो बोले ABC limited क्या सोच रही है कि इन bonds पे पैसे वापस कर दिये जाएं और कितना वापस करना है 300 million और पैसे कहां से वापस करेंगे तो बोले हम एक काम करते हैं new bonds issue कर लेंगे और new bonds कितने के 300 million के rate of interest कितना रहेगा बोले rate of interest रहेगा 10% मतलब यार आप करने क्या आप टोपी घुमाने का काम कर रहे हैं आप एक जगा से पैसे उठा रहे हैं कितने परशन पे 10% पे और पैसे वापस कर रहे हो old bonds पे कितना 12% खीके सर यहां तक भी बात समझ में और यह bonds कितने साल तक रहेगे 6 सल 10% मतलब यार हर साल का 2% बच रहा है सर यस दिख रहा है ना आपको 10% 12% 12% वाले को पैसे उठाएंगे किस से उठाएंगे 10% वाले से तो सर यह तो हम CA final में हमको मालूम है कि 2% का बचत हो रही है हर साल यस figure में amount में निकले और कम से कम कितने साल तक होगी 6 साल तक आगे लिखाया है जो cost of new bonds जब आप new bonds issue करेंगे तो भाई ऐसा है कि खर्च भी तो होगा और new bonds पे 6 million का issue cost है और हम जानते हैं कि जो भी bonds से related है इसको धीरे धीरे amortize करेंगे और कितने साल में 6 साल में पैसा भले ही आज जा रहा सर tax savings भी तो होगा expenses पे होता है लेकिन इसको हम PNL account में सीधा डेविड नहीं मार देंगे इसको amortize करेंगे right up करेंगे धीरे धीरे करके और total कितने साल में right up करना 6 साल में तो सर हो जाएगा फिर तो सोचेंगे आगे क्या करना और call premium कितना है 4 रुपए सरी 4 पर्षेंट सर call premium क्या होता है यह old bond है न yes इस पे हमको extra देना पड़ेगा मैंने पहले ही कहा था कि 300 million है तो 300 into 4 पर्षेंट आपको 12 million extra देना पड़ेगा this is call premium यह सर यह भी तो pnl account में debit में जोगा हाँ बस एक बात बच्चों को समझ में नहीं आती उस बात को मैं धीरे से बोल देता हूँ आराम से slowly कि बच्चों से मैंने बस एक ही बात बोला कि अपना accounting concept यहां मतले लाना बस मेरा एक ही रूल से सुनना और रूल से यह हैं क्योंकि इन bonds को आप refund कर रहे है old bonds को के पैसे वापस कर रहे हैं तो इससे related जितने भी expenses है इससे related जितने भी expenses है सारे expenses को जिस दिन bonds खतम होकी है उसी दिन write-off कर दे बस इसको भी तो धीरे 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 write-off करना चाहिए ना छे साल में नहीं ना बिट्टे बस में यही बाद बोल रहा हूँ बारा मिलियन खर्चा है और पीनल एकॉन में debit होगा पर उसको आने वाले पाच्छे साल क्योंकि मैं old bonds का पैसा वापस कर रहा हूँ तो इससे रिलेटेड जो भी खर्चे बच्चे होगे है सब आज की आज पीनल एकॉन में debit होगे मतलब सार आज ही tax savings होगा हाँ बस यही बात है बाकी और कुछ नहीं है इसमें कॉछ ठीक है इतमेंस यह 12 मिलियन का खर्चा आज ही राइट ओफुक और 9 मिलियन जो बच्चा है being the un-amortized portion of issue cost of old bonds can be written off no sooner the bonds और यह लिखा भी है सब सार यह 9 मिलियन क्या चीज 9 मिलियन बिटे एक बात दाओ इसका खर्चा टोटल कितना है सर 6 मिलियन क्या धीरे धीरे राइट ओफ करना क्योंकि new bonds है तो yes sir इसके खर्ची को तो धीरे धीरे राइट ओफ कर रहा है तो हर साल कितना 1 मिलियन 1 मिलियन 1 मिलियन 1 मिलियन 1 मिलियन तो टोटल मिलाकर एक एक मिलियन हर साल का मान लो मान लो तीन ही साल होता और फिर हम इस bonds को भी refund करते तो इसका भी unamortized portion बच जाता कितना 3 million समझ में आ रहा है तो वो उस 3 million को आज ही right off करना होता है बस अगर मैं इस bonds को refund करता तीन साल बाद तो 3 million को तो आपने right off कर दिया बच्चा हुआ 3 million का नाम है unamortized portion और उसको मुझे जब इस bonds का पैसा वापस करता मान लो तो उसी साल right off करना होता वही unamortized portion है 9 million सर खर्च कितना हुआ था मैं मुझे नहीं मालूँ मुझे इतना मालूँ है जो भी खर्च हुआ सब की सब right off हो गया सिवाए 9 million की 9 million को और right off करता में धीरे धीरे लेकिन इन bonds को refund करना हूँ तो आज ही right off करना पड़ेगा बस यही एक चीश थी जो बच्चों को समझ मिनी है tax का rate है 30% you are required to analyze the bond refunding decision पता नहीं कितने बार यह question आया चलो सर तो भगवान का नाम लेकर start करें सबसे पहला काम क्या करेंगे सबसे पहला काम इसमें हम यह करते थे कि आज no doubt 10-2% बच रहा है लेकिन आज एक्ट्रा पैसा भी तो जा रहा है ना यार सर आ भी तो रहा है आज एक्ट्रा पैसा कितना जा रहा है उसको बलते हैं incremental cash outflows मतलब सर यह देखो ना यार call premium का जा रहा है yes issue cost का भी जा रहा है 300 आ रहा है 300 जा रहा है मतलब इन 300 को यह 300 आप वो समझ में आर उसके अलावा भी तो एक्ट्रा हो रहा है तो वो net एक्ट्रा कितना पैसा जा रहा है यह निकलना पड़ेगा आज के दिन वोई काम यहां किया गया है तो देखे अब यार old bond को refund कर रहा है तो 300 million तो यह जा रहा है और premium का 4% जा रहा है तो 312 million कोई शक है क्या कोई शक रहा है साथ में जो premium दिया है कितना 12 million उस पे tax savings होगा yes तो 3.6 million मैंने minus कर दी tax savings क्यों कर रहा हूँ आज ही क्योंकि old bond से related जो भी खर्चे आज के आज राइट आफ करें इसके अलावा जो unamortized portion बचा था 9 million वैसे तो अगर वो रहते bonds तो उसको दीरे दीरे राइट आफ करता पर आज ही राइट आफ करूँगा 9 million का 30 बचन 2.70 million इसके अलावा और क्या है क्योंकि आपने old bond जो है old bond ठीक है उससे related सारे खर्चे है इसलिए मैंने यहां के यहां राइट आफ की अब सर new bonds issue कर रहे तो हमारे पास आएगा पैसा 300 million पैसा आ गया उसका खर्च भी तो है issue cost of new bonds कितना 6 million सर इसका tax savings tax savings यहां नहीं हो क्योंकि new bonds अभी भी 6 साल चलने वाले तो धीरे धीरे राइट आप करेंगे तो सिर्फ यह बात याद रखना कि इसका हमने tax savings नहीं लिया तो total हमारे जेप से गया 11.70 million कब आच ठीक है सर एक बार देखे कि फाइदा क्या क्या है तो मैंने यहां क्या लिखा new bonds और यहां लिखा old फाइदा देख लेते 300 million का 10% 30 million का interest जाता new पर और old पर interest हर साल जाता 36 million after tax देख लेते हैं tax savings भी उत होगा interest पे after tax आगे 21 million और यहां आगे 25.2 million ठीक इसके अलामा जो issue cost है अगर हम new bonds याद है 6 million उसका expenses तो already अप ले चुकी हो ना यार कहीं ना कहीं लिया था ले चुका हो लेकिन उसका tax savings तो नहीं लिया तो चलो वो ले ले रहे हैं अगर मैं new bonds issue करता और new bonds को ही 6 साल तलाता तो हर साल 6 million divided by 6 अगर मैं old bonds ही चलाता तो कितना अनमाटेज पोर्सन बचा था 9 million divided by 6 तो इतना मेरा पीनल एकॉन में डैविट करता क्योंकि यहीं बचा हुआ था 30 पर्सन की तो 0.45 million कुछ बच्चों का बेकार का कोश्चन यह था कि सर 9 में छोड़ो में बात करूं तो और confused हुजाएगी अगर मैं new bonds को यूज करता तो क्या होता अगर मैं old bonds को यूज करता तो क्या होता इसमें expenses होते 20.70 million और इसमें होते 24.75 million तो extra कितना बचा लिया आपने इसको बलते incremental cash in flow यह annual savings 4.05 million एक साल का तो 6 साल का कितना यह important है कि आर सर्थ discounting किस से करेंगे discounting किया जाएगा KD से या तो cost of debt दिया रहे है क्यों discounting किया जाता है इसका basic class एसको 7% है 7% आया कैसे तो सिधा huge करोगे क्या KD और KD निकालने का formula क्या है I1-X और KD कौन सा वाला यह वाला मतलब सा 10 1-T लिखा होगा कही ना कही यह 7% आया कैसे तो यह लिखवाय भी दिया है मैंने अगर discounting rate नहीं दिया होगा तो आप KD यूज करोगे और KD का formula आपके पास है इसलिए मैंने यह 7% यूज बाकी तो फिर आपने इसका PV से यह आई निकाला 19.30, 11.70 तो NPV positive है और NPV positive है तो bond should be refunded बड़े question है time लगना ही था question number 41 पर आज़े है question number 41 तो और भी बड़ा question है इसको करना जरूरी है चोड़ नहीं सकते ना यार मेरा बस यह है कि सारी मेहनत बरबाद हो जाएगी अगर हम कुछ भी छोड़ देते है मैं इस concept पर पहुच्चा हूँ जब division करना है तो सारी question करते है सारी question करते है कुछ छोड़े ही ना पर इतना time तो निकालना पड़ेगा आपको exam दिना है लिखा है question number 41 लिखा मैसेस ट्रांस इंडिया लिमेटेड जो है तीन करोड के बॉंड है तीस साल लाइफ थी एक हजार रुपे का एक issue किया था पास साल पहले अगर पास साल पहले issue किया था तो अभी लाइफ कितनी बाकी होगी मतलब सर अभी लाइफ कितनी बाकी है अभी है 25 साल लाइफ बाकी है और रेट कितना है 14 परशन ये किसकी बात हो रही है सर ओल बॉंड्स ठीक है दब बॉंड्स है वा कॉल प्राइस 1140 और इन बॉंड्स को हम रिफंडिंग करने का सोच रहा है 1140 ठीक है सर मतलब सर एक हजार रुपए के बॉंड्स है और हम 1140 का रिफंड करने का सोच रहा है सर ये कॉल प्रीमियम है ना एक बार कॉल प्रीमियम निकाल लेंगे क्या सर तीन सो लाग डिवाड़ेड बाई थाउजन इन्टू 140 एक्स्टा रहा सर फॉर्टी टू लेक्स आ गया है कॉल प्रीमियम और मालूम है ओल्ड बॉंड से रिलिटेट जो भी खर्चे होगे आज के आज में राइट अप करें एन हैड इनिशली कलेक्टिट रोसी 2.91 करोड ड्यू टू डिस्काउंट ऑफ 30 पर बॉंड सर ये किसकी बात कर रहा है ये तो बता दो ये किसकी बात कर रहा है वो बात कर रहा है कि जब हमने इन बॉंड को इस्चू किया था तो हमको 2.91 करोड ही मिला था हमें पूरा 3 उसकी वज़ा क्या थी बोले हमने डिसकाउंट पर बॉंड इस्चू किया था 30 रुपए डिसकाउंट पर तो डिसकाउंट एमाउंट निकल सकता है क्या सर नंबर और बॉंड से जवाएगा उसको 30 से मल्टिप्टाई करेगी तो डिसकाउंट 9 लाक तो निकाला क्यों वो जब बॉंड से इस्चू किया था मैं यह ओल्ड बॉंड से रिलेटेड इन्फरमिशन है तो फ्लोटिंग कोश्ट था 30,60,000 पर ठीक है अब कमपनी को इन बॉंड का पैसा वापस करना है तो निव बॉंड से इस्चू करना होगा यस बहुत जब हमने निव बॉंड से इस्चू किया तो सर जी वो हमको 12 पर अब जाएगा इट मिंस देखा जाये तो सीधा सीधा 2% की बच्चत होगी और कितने साल तक होगी 25 साल और 25 साल का है जो इश्यू कर रहे है वो 1000 में कर रहे है जब इन बॉंड को इश्यू कर रहे है तो फ्लोटिसन कोश्ट है 4,00,000 रुभा है इसको धिरे धिरे राइट आप करेंगे कितने साल में राइट आप करेंगे 25 साल टेक्स का रहे है 40 बर्जन और केडी निकाल कर दे दिया है तो आप टेंशन मत लेना केडी का टेंशन मत लेना केडी निकाल कर दे दिया 8 बर as the new bonds must first be sold and their proceed then used to retire old bonds the company expected 2 month overlapping interest उवरलैपिंग का मेरे मतलब समझा चुका हूँ और आपको उवरलैपिंग सुनते ही समझ में आ जाएगा और बाकी लिखा भी है क्या कहना है सरे इन लोगों का इन लोगों का यह कहना कि वहिया ऐसा है कि आपको ओल्ड वालों को पैसा वापस करना है तो पहले old वालों को पैसा वापस करोगे ऐसा तो होगा नहीं पहले new वालों से पैसा लोगी और सर जिस दिन लोगे उस दिन वापस कर दूगे एसा भी नहीं होता बड़ा फीगर है बड़ा प्रोसेस होता है टाइम लगता है इन सब चीज़ों में तो जब नीवालों से पैसा लिया, उनसे तो बात होगी 25 साल का, इनका काम भी खतम कर दिया, यार पैसे वापस करना इनको लिखकर भी दे दिया, लेकिन दो महने बात, कुई प्रोसेसिंग में टाइम लगता है, तो वो दो महने का इंट्रेस्ट एक्ट्रा देना पड़ेगा किसको ओल्ड वाले को, है ना यार, निवालों को तो जो देना, वो तो देना, ओल्ड वाले को दो महने का, इंट्रेस्ट एक्ट्रा जाएगा, इसे ओल्लैपिक बिलिया, और दोनों में इंट्रेस्ट पैट करना पड़ेगा, वाट इस ठीक है रिफन्डिंग ओंड एक बा ठीक है और सर ओल्ड से इस पे तो टेक्स सेविंग्स आएगा यस और इसका अनेमोर्टाइज पॉर्सन निकालना होगा मतलब इन दोनों को अगर जोड दिया जाए तो बारा लाग साथ हे जार हैं बारा लाग साथ हे जार में से पास साल निकल चुके हैं मतलब इस में से लग जाएगा इसका टेक्स सेविंग्स नहीं लेगे इसका तो आके लेगे वही काम यहां कुछ करने वाले चलो स्टार्ट करें क्या और साथ वे इंट्रेस्ट भी आएगा ओरलैपिंग का और उसका आफ्टर टेक्स भी कर लेंगे देखे इनिशिल कैस आउट्फलोर रिफंड आप ओल्ड बॉंड दिख रहा है कि यह ग्यारा सो चालिस के सबसे हम थ्री फुलेक फोर्टी टू आपस करेंगे फोर्टी टू अलग से भी दिखा सकते और फोर्टी टू पर क्योंकि टेक्स कर रेट है चालिस पर्षन तो यह टेक्स और शर अनमार्टाइस पोर्टी यह किसका है ओल्ड से रिलेटेट है अब ओल्ड से रिलेटेट देखो कैसे हुआ है टोटल मिलाकर बारा लाग साथ हजार है यस कितने साल का 30 यह का यह और 30 यह में से पास साल का राइट अप हो गया है तो अभी भी कितने यह का रिटन बाकी है 25 years का इसमिस अन एमोर्टाइज पोर्षन कितना बच्चा 12,60,000 divided by 30 into 25 10,50,000 बच्चा उसका 40% करोगे तो 4,20,000 का मेरा tax savings होगा मतलब मैंने bracket में डाल दिया तर new bonds issue करने से पैसा आएगा और उस पे issue cost ये ले लिया एक चीज भूल सकते हैं जबरदस्ती interest देना पड़ा है दो मैने का तो दो मैने का मैने interest निकाल और after tax निकाल लिया तो ये मेरा पैसा ये भी जाएगा तो total मिलाकर 29,20,000 था दीजिए अब inflow की बात करें क्या yes inflow में जड़ा देखते हैं कि क्या होगा new, old 12%, 14% after tax किया तो 11,60,000 और 25,20,000 सर ये तो समझ में आगए tax saving on interest cost yes याद है इस से related खर्च कितना था 4 लाग था तो 4 लाग 25 साल में write-off करना है और उस पर tax saving 40% तो ये ले लिया और सर इस से related खर्च कितने थे सर खर्च कितना थे 12,60,000 yes और यहां divided by 30 क्योंकि आप समझदार हो ये 12,60,000 कप का इसर शुरू का है initial तो वहां से 30 साल में write-off करना था ठीक है और इसका कितना परशन 40% तो ये आगए इतना आ रहा है annual cash outflow और इसमें आ रहा है इतना तो कितना बचा लोगे ये आ गए है और उसका present value निकाला तो ये आ गए उसमें से initial outflow माइनस कर दिया तो NPV positive आ गए NPV positive है तो bond should be refunded तो ये question आपको करना पड़ेगा ठीक है सर हो जाएगा सर हो जाएगा बच्छो हो जाएगा मैं जानता हूँ हो जाएगा bond में और कितना time लगा दोगे एक घंटा 30 मिनट तो और लग सकते है मुझे लग रहा मतलब एक गंटा आदा घंटा और लगेगा bond में ठीक है सर उसके बाद equity में दो घंटे और पकड़ दे तीन घंटे का वीडियो तो बनना ही बनना है सर putiable bond किया है putiable bond किया होगा इसमें problem किसका है putiable bond एक type का ऐसा bond होता है ऐसा bond का question तो नहीं है पर फिर भी सुन लो किसमें bonds holder की पास option होता है कि वो जब चाहे तब bond sell कर सकते है किसको company को तब वो कब sell करेंगे जब मार्केट में rate of interest ज़्यादा हो गया है जब ज़्यादा हो गया है जब ज़्यादा हो गया है तो वो हमारा है हम आपका bond रखे क्यों आप अपना bond पकड़िये पैसी दीजिए मार्केट में पैसा इसमें bonds holder की पास option होता है पढ़ लोगे theoretical है extendable bonds यह क्या होता सर extendable bonds इसका question भी है extendable bonds में होता क्या है यार मैं हूँ company और मैंने आपको मान लो 5 साल के लिए bonds इस्यू किया ठीक है और कितने परशन पर issue किया मान लो 10 परशन आप भी खुश हो कि यार 10 परशन मिलेगा कितने साल के लिए 5 साल के और मुझे मालूब है 5 साल बाद पैसा जाएगा पैसे वापस कर दी 5 साल हुए और 5 साल में rate of interest market में हो गया 14 परशन अब कमपनी ये सोच रही है कास हम इनके पैसे वापस ही नहीं करते तो कितना चाहो क्योंकि यार मुझे तो 10 परशन पर पैसा मिल गया है न यार अब जब 5 साल हुए तो 5 साल में market में 14 परशन rate of interest तो मन में लालस तो जागेगा न यार तो कमपनी चाहो तो ऐसे बॉंड इश्यू कर सकती है उसमें लिख सकती एक option कि जो वैसे तो 5 साल है maturity लेकिन हम चाहे तो एक्स्टेंड भी कर सकते और 5 साल एक्स्टेंड कर सकते और कमपनी ये एक्स्टेंड कब करेगी जब market में rate of interest क्या हो जाए ज़्यादा हो जाए तर ऐसे bonds क्या bond holder पागल दिख रहा है ऐसे bonds खरी देंगे पागल तो नहीं पर अगर लालच दे दिया जाए तो कुछ भी हो और हो सकता है कि जब initial issue कर रहे हो उस समय market में 8% interest हो और company high high दे रही हो rate तो यहाँ फ़स सकते है bonds holder ऐसे bonds भी होता है ठीक है उस पर एक question था question number 43 ठीक है sir question number 43 भी discuss कर ले कि यह लिखा pet fit PLC is outstanding high यह देखो नाम से ही समझ में आना चाहिए high yield अब तर ऐसे bonds जिस पर जब दिया जा रहा था जब bonds issue किया था high yield था his value है 10,000 pounds में है coupon है 10% 10,000 का 10% 1000 होता है इसके लिए calculator चाहिए आपको maturity period है 6 maturity period 6 company can extend the life of bond to 12 years और company वैसे तो जब मैंने आपको bond issue किया मैंने का 6 साल है भाई लेकिन सुनो हम चाहू तो इसको extend भी कर सकते और 6 साल के लिए ठीक है presently the interest rate और equivalent bond जबकि आप आज के दिन market में कहीं जाओगे तो 8% मिलेगा और हम कितना दे रहे हैं 10% किया आप लोग तैयार हो जाओगी है आज सर्च हम तैयार हो जाएं कि यार market में 8% हम 10 दे रहे हैं तो आप तैयार हो गया है और उसमें लिखित में हैं कि हम चाहो तो 6 साल और बढ़ा सकते हैं आपने ठीक है बढ़ा दो हमको मालूम है टेंशन नहीं है बढ़ेगा तो बढ़ेगा लेकिन अब भी तो 10 मिल रहा है पॉइंट नमबर है इफ एन इन्वेस्टर को लग रहा है कि इंट्रेस्ट का रेट 8% ही रहेगा 6 साल बात तो बताइए हम कितना पे कर सकते हैं 8% ही रहेगा 6 साल बात मतलब सर अब समझने के कोशिश करते कि मतलब क्या है मतलब ये हुआ मतलब ना था कि मैं बॉण्ट खरीदने का सोच रहा हूँ और मुझे मालूम है कमपनी कब एक्स्टेंट करेगा कमपनी तभी एक्स्टेंट करेगी जब रेट मार्केट में ज़्यादा हो जाएगा 12% हो जाएगा 15 मार्केट में ज़्यादा हो जाएगा तो कमपनी एक्स्टेंट कर देगी सोचेगी कि ठीक है यार हमको तो 10% ही देना है ज़े पाँट बाद यह सोच रहे है यार मुझे तो च्छे साल तक ही होल्ड करना है और च्छे साल बाद कम्पनी मुझे मेरे सारे पैसे वापस कर देंगी क्योंकि मार्केट मेरे एट परसंट ही रहेगा तो कम्पनी क्यों जब बर्दस्ति का टैन परसंट देगी वो क्या सोच रहा है, वो सोच रहा है, bond के पैसे 6 साल में वापस हो जाएगे इसलिए वो अपना holding period सिर्फ कितना मान रहा है, 6 साल मान रहा है तो बुले, अगर ऐसा है, तो बताइए वो कितना payment कर सकता है, मतलब intrinsic value निकालना है अब यहीं लिखा है, since after 6 साल rate of interest in market is expected to be 8%, in this situation, company cannot extend maturity, hence intrinsic value of bond is 1000, 8% discounting rate, 6 साल और 10 और answer आगया, pound 10923 मैंने 6 साल क्यों लिया, आपको समझा चुका हूँ अब ध्यान से समझ रहा हूँ हम यहाँ थे, हमने का हम कितना देने को त्यार है, हम देने को त्यार है, pound 10923 और आराम से हम 6 साल और हमको मालूम है, हमको यहाँ पैसा मिल जाएगा वापस, ठीक है अब आगे पढ़ना point number भी अच्छा point है यार आप भी जानती हो कि regular class में भी इस question में समझने में थोड़ी सी दिक्कत होई थी time लगा था, revision में भी time लगा रहा हूँ now suppose on the basis of that expectation, he invest in the bonds भाई साब ने bonds में invest कर दिया, क्या सोचके कि 6 साल में पैसे वापस कर देंगे यहां कि 8% से ज़्यादा rate बढ़ेगा नहीं, और बुले भाई साब 12% हो गया market में rate ओहो, यहां कितना हो गया, 12% अब company बुलती है कि हाँ, पागल हो, पैसे वापस नहीं करूँगी मैं इस period को extend करूँगी, extend किया जाए ओहो, आपस गए, आपस गए, आपस गए ना, अब तो extend है, सर हम base देंगे ना bond base तो सकते हैं ना, बेच नहीं सकती कि, बेच दो ना बिटे बोलो, जो भी खरीदेगा वो यहां की value पर निकालेगा 6 साल बात की यस, और जब आप यहां पहुँच गए, वो कहेगा कि यार आपको जो coupon मिल रहा है, ठीक है, उतना ही मिल रहा है लेकिन हम इसको जो discounting करेंगे, वो तो 12% से करेंगे ना आप सोच रहे हैं कि आप यहां bonds base देगी, ठीक है, base दो के आपके इसाब से यहां कितने गए, बोले 8% है तो 8% के इसाब से आपने यह bond का value निकाला होगा 8% के इसाब से, जबकि rate actual में कितना हो गया, 12% हो गया तो बस, it means rate अगर 12% हो गया तो 9181, तो बताओ आपको loss कितना हो रहा 10923-9181, तो loss हो गया 1742, इस question में बच्चो को दिक्कत क्या हो रही, सुनो, बच्चो को दिक्कत यह हो रही, इस question में बच्चो का यह कहना है कि सर जो आपने निकाला price वो निकाला 10923, यहां का और 12% के हिसाब से जो price निकाला, वो निकाला 981, यहां का, तो इन दोनों में कैसे comparison कर सकते हो, हे भगवान मैं ने कहा कि यह 6 साल का हो चुका, इसको भूल जाओ, अब जब investor का expectation था कि यहां rate हो जाएगा 8% तो उसके हिसाब से भी यह 6 साल का price इतना ही निकलेगा न 10923, और यह price है 11% के हिसाब से, उसने सोचा था, 8 के हिसाब से यह पैसा मिलेगा, जबकि हो गया 12% तो दोनों ही price यहां के है, यहां के, यह नहीं है कि 10, actually किसमत खराब रही कि यहां भी 10923 आ गया, और यहां भी 109, इसलिए आप लोग परिशान हो, discussion हो चुका है तो सर्फ potential loss आ गया है, कितना 1742, कुछ बच्चों का और बेकार की बात है, बोले potential loss है, परे तो इसका present value करते हैं, नहीं करेंगे भी, potential loss का मतलब बता है, expected, future का loss मांग रहा है that's it, जो problem थी, वो मैंने बताया कि क्या problem चलो, bonds का last topic करते है, term structure या bootstrapping, जो भी नाम ले दो, कोई फर्क नहीं पड़ा main तो concepts है इसे question भी आ रहा है या राज का बहुत ज़्यादा detail में तो नहीं समझाओंगा, पर इतना समझा दूँगा कि questions आपसे आसानी से बन जाएगी ठीक है sir, क्या होता है बताओ, बस एक बात बताओ, नाम से ही लग रहा term structure of interest sir, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है भाई साब, ऐसा है यार अगर मैं bank जाता हूँ, और bank में मैं पैसे उधार लेने कहा है अगर मैं सिर्फ एक साल के लिए पैसे उधार लेता हूँ, सिर्फ मुझे एक साल के लिए term कितना है मेरा, एक साल है, term loan सुना है, हाँ, वही वाला term है term अगर एक साल है, तो bank वाला कहता कि ठीक है भाई, छे परशन के हिसाब से हम आपको दे देंगे छे परशन, मैंने का अगर मैं दो साल के लिए अगर उधार लू, it means मेरा जो period है, period या term हो अगर दो साल है तो भले ठीक है, फिर आपको 6.5% के साब से उधार मिलेगा, या फिर आप ऐसे समझ लो, ये थोड़ा सा मुस्किल से समझ मैंगा, कोई दूसरे एंगल से समझा रहा हो, fixed deposit सुना है, तो fixed deposit में आप invest करते हो, FD, अगर FD एक साल के लिए करवाते हो, तो rate of interest और FD दो साल के लिए करवाते हैं, तो rate of interest में अंतर होता है, जिन्होंने fixed deposit करवाया होगा, उन्हें पता है अच्छे से, yes sir, it means मैं आप से बोल रहा हूं कि term structure, term के हिसाब से rate of interest change होता है, अगर period fixed deposit का एक साल है, तो 6% हो सकता, हो सकता fixed deposit का period, term, 2 साल हो तो rate ज्यादा हो सकता, मतलब term तो term structure is relationship between yield and term, अब यहाँ ठीक से समझना, अगर आप एक साल के लिए पैसा जमा करते हो, तो कितना, 6%, अगर आप दो साल के लिए पैसा जमा करते हो, तो थोड़ा सा ज्यादा रहता है, अगर तीन साल के लिए तो, ऐसा जो term structure है, इसको बोलते upward term structure, अच्छा सा, upward term structure, term जादा रहेगा, तो बढ़ेगा, और कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी होता है, इनवर्टर yield, मतलब सर, इनवर्टर yield structure, या inverted term structure, सर होता क्या है, पिटे अजीब सी बात है, पर फिर भी सुनो, अगर एक साल के लिए investment कर, एक साल, तो rate of interest जादा है, पर अगर दो साल के ज क्या लग रहा है, इसको देखकर, इसको देखकर लग रहा है, आप जादा समय के लिए क्यों investment कर रहे है, ऐसा कभी देखा, एक साल के लिए, एक साल के लिए, एवडे करा होगे, तो 6%, अगर दो साल के लिए पैसे जमा करोगे, तो वो कहेगा, नहीं, 5.75% आपने का पागल हो, ऐसा होता नहीं, ऐसा तब भी होगा, जब आप प्रेशिशन में जा रहे हो, लोग लंबे समय के लिए investment नहीं करना चाहिए, क्योंकि छोट कम समय में ज्यादा rate of interest मिल रहा है, ऐसे, अगर ऐसा term structure है, इसको बलते है, inverted yield structure, सर, ऐसा कभी देखा है क्या, देखा है कि नहीं है, लेकिन एक्जाम में question आया है, ऐसा बता दिया, बलता कौन सा type का yield structure है, बताओ, एक होता flat, flat में क्या होता सर, एक साल हो चाहे, दो साल हो चाहे, तीन साल हो चाहे, चार साल हो, फरक नहीं पड़ता, आप बैंक के पास गया, एक साल के लिए 6 परशन, दो साल के लिए 6 पर जाना हो, चलो, धीरे धीरे बिना example के नहीं हो सकता सच्चाई, तो यह उतना आसान topic नहीं है, जितना आपको दिख रहा हो, और इसके लिए आपको interest rate risk management में जो FRA करवा रखा था, मैंने FRA का भी knowledge चाहिए, तब ही हो, चलो सर बात करें, derive the term structure from the falling, बिल्लकुल ध्यान से अग example हो गया है, तो मैं यकीन मानना समझ में आगा, भी मान लो एक bond है, इसके life एक ही साल है, एक ही साल है, आज पैसे लगाएंगे 942, और आएगा last में 1000 क्या yield निकाल सकते हो, हाँ सर, yield YTM ना सर, हाँ YTM की में बात करो, आराम से, एक साल भी life है, आज पैसे लगाएंगे, कितना 952 है क्या, मैंने चैंज तो नहीं करवा दिया था, साइद चैंज करवा दिया था, 1000 divided by 952, हाँ, प्लीज आप कोशन में ना, इसको जो 942 लिखा है, इसको प्लीज 952 करना, साइद मैंने कोशन में चैंज करवा दिया था, बच्चो, 952 कर लिना, तो आज पैसे लगाएंगे 952 मिलेगा, उसे सबसे यहां कितना दिखाई दे रहा है, यिल्ड निकल गया है सर, 5.04%, कोई दिक्कत है क्या, अब आके और चल रहा हूँ, मैं कहता हूँ यार, second year का bond ले ले, second year bond, सर आज लगाएंगे, 897, 897 और दो साल बाद मिलेगा, 1000, कोई कुपन नहीं है, मैं Z से भी की बात कर रहा हूँ, कोई भी कुपन नहीं है, क्या yield निकल सकता है, हाँ सर, हमको तो आता है, आज पैसे लगाएंगे, 897, मिलेगा, 1000, पावर 2 कर दिया, और फिर answer निकला, तो answer आ गया, 5.59%, कोई शक है क्या, नहीं सर, कोई सक नहीं है, 5., अगर मतलब first year के लि लिए, तो निकला था, 5.59%, ऐसे तीन सा, जेट से भी की बात हो रही है, तीन सा, आज पैसे लगाएंगे, कितना, 827, मेरे खियाल से, कोई चेंज नहीं होगा, होगा तो आप चेंज कर ले न, 827, ठीक है, और सर, 1000, तो सर, yield निकल गया, 6.54%, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है, यहाँ तक तो हमको डिटी पावर यूज करना आता है, उस मैटर पर में बात ही नहीं, अब ध्यान से देखो, मेरे पास yield निकला, yield, अगर ध्यान से देखो, अब काम की चीज़े बिटे, अब सुनना पड़ेगा, सर, हमको yield निकलना आने लगा, अब मैंने का यार, अगर हम first year का yield पता है, हमको 5.0, मतलब सर, एक साल के लिए invest करें, तो हम 5.04% पर एनम कमाएंगे, अगर दो साल के लिए invest करें, तो निकला था yield हमारा 5.59% पर एनम, तो या तो bond A में जाए, या तो bond B में जाए, पर मैं आपसे बोल रहा हूं, अब यार, मैं सोच रहा हूं, अगर ए इधर जाता हूं, इधर जाता हूं, तो 5.04% मिलेगा और एक साल में मुझे मिल जाएगा पैसा, यस, और एक साल के लिए आखिर किस rate पर invest करूं कि इधर का और इधर का बराबर हो जाए, सर, FRA मांग रहा है, आप forward rate, यस, मुझे forward rate चाहिए, सर आप कुछ बोलते थे इसको 2 into 3 ऐसा बोलता था मैं, मतलब सर, 2 साल बाद, एक साल के लिए, यही, और यह कहां किया अलरड़ी, यही किया था, हमने interest rate risk management, FRA निकालते थे, हाँ सर, 2 years और 1 year दिया था था, वही वही काम है, वही काम करवा रहा है, निकल सकता है, क्या, सर, किया हुआ, बड़ा वाला factor divided by रट्टा मार लो, क्या फर्क पड़ा, यह आगया 6.14, 6.14, अब थीक से समझना में जो बोलने जा रहा हूँ, बहुत जादा important बात है, बहुत जादा important बात है, अब सुनो बच्चों, सुनो, बहुत जादा important बात बोलने जा रहा हूँ, अगर मैं यहाँ दे दू कि यहाँ दो साल बात मुझे एक हजार रुपे मिलेगा, सर, यहाँ का rate निकल गया है, कि यहाँ का rate कितना निकला, यहाँ का rate निकला है, 6.14, अगर मैं बोलू कि मुझे एक हजार रुपे मिलेगा, दो साल बात, उसका present value निकालना है, अब present value निक important है सर हमें rate of interest भी दे सकता है क्या yes और हमें yield भी दे सकता है अगर yield दिया है तो 1000 divided by 1.0559 power 2 करना अगर interest rate दे रखा तो 1000 divided by 1.0614 divided by 1.04 करना दोनों बात एक ही है अंसर दोनों में एक ही आएगा आदे से ज़्यादा बच्चे आर एक्जाम में परिशान है कि सर इसको discounting कभी power 2 कर देते हो कभी essay कर देते हो उसकी वजह में बता दे अगर yield दिया है तो direct यहां से यहां पहुचा जा सकता है अगर rate of interest दिया तो direct यहां से यहां नहीं पहुच सकते यहां से पहले 6.14% से discounting करोगे तो first year तक पहुचोगे और फिर 5.04% से करोगे तो फिर 0 period तक पहुचो एक बात मुद्दे की बात मैं आपको बताया हूं बहुत सारा logic logic इसके पीछे हुआ पर मैंने वही बात कहा कि अगर दिया है rate अगर yield दिया है तो yield दिया है तो सीधा क्या करना power 2 करके सीधा answer आजाए ठीक है और अगर forward rate दिया है forward rate सब्द दिया है अगर yield सब्द दिया है यही बता वाला होता तो फिर डिसकाउंटी किस तरह से करते हैं और आंसर आ जाता है हाला कि 97 ठीक है सर बात समझ में आती है यह प्राइस आज का है 1000 वन येर का फावर्ड रेट मैंने निकला हूँ और आपसे मांग रहा हूँ और मैं आपसे यह मांग रहा हूँ तो यह निकल सकता है कि डायरेक्ट हां सर क्यों निकल सकता है सोचो इट मेंस 897 दिया है 1000 दिया यह वाला रेट दिया और यह वाला मांग रहा हूँ तो ठीक है सर 897 यह लिखा 897 1000 लिखा और यह वाला 1.05 और 1 प्लस आ रहे तो निकल जाएगा और इसको क्या बोले जाता फावर्ड रेट एक्जाम में आता कल्कुलेट करने के लिए औ ठीक है सर पास समझ में आगे आँसर आ जाएगा अब देखो अब देखो ठीक से अब क्या बोलत हूँ मैंने आपको 827 दिया रेट ठीक है फर्स्ट यहर का फावर्ड रेट दिया सेकंड यहर का थर्ड यहर नहीं दिया तो ठीक है नहीं फावर रेट से हमको डिसकाउंटिंग करना आता है सर यस डिसकाउंटिंग कैसे करते हो हमको मालू है 8.827 है 827 पहले साल का रेट दूसरे तीसे साल का is equal to 1000 यह 1000 divided by this this और this आंतर आ जाये क्या फावर रेट निकालना आसान है बहुत आसान है यार तो लोग करके देखते हैं इस example से करके देखते हैं और इस बार क्या है इस बार मैंने coupon दे रख पहले तो आपको term structure निकालना है term structure निकल सकता है क्या term structure मतलब yield निकालना है निकल जाएगा sir 9901 year और क्या मिलेगा हमको sir 1000 यह मिलेगा और 10% यह मिलेगा 1100 मिलेगा yield निकल जाएगा कि यह निकल जाएगा और yield यह yield है और यही forward rate अब second year second year sir यह दिया है second year forward rate निकलना है पहले forward rate निकलना है अब देखो second year में मैं कैसे important forward जाएगा जी कुछ technical issue आगया था तो मैं आप से क्या खह रहा हूँ अब सुनो actual में मुझे इसमें yield निकलना नहीं है मुझे forward rate निकलना है ठीक है अब first year का forward rate कैसे निकलेगा first year का yield और first year का forward rate एक yield आज कितना जा रहा है 990 आएगा कितना 1000 और साथ में coupon भी आएगा 10% तो मतलब 1100 आएगा 1 प्लस आर करके क्या first year का forward rate निकल जाएगा या और first year का forward rate निकल गया 11.11 परशन इसमें कोई दिक्कत है क्या नहीं और second year का कैसे निकलेगा अब यार आज कितना जा रहा है 972 एक्जाम में आया हुआ है question 972 आज जा रहा है सर 972 आएगा कितना सर first year में आएगा 90 रुपए और फिर आजएगा 1st year का rate तो हमको पता लग गया forward rate यस first year में आएगा 90 और second year में आएगा 109 तो 90 को discounting करेंगे वो वाला तो rate मालूम है वो 1090 सीदा यहां नहीं पहुच सकता वो कैसे पहुचेगा पहले यहां यहां का rate हमको नहीं आलूम पर यहां का rate तो मालूम है उसके सबसे 10.10 ठीक है ऐसी क्या करूगे third year में आज कितना जाएगा 994 फर्स्ट year का मालूम है second year का rate मालूम है third year का नह हुआ हुआ है तो इस्टार्ट करें कोशन वेराइटी बहुत सारी यह कोशन के इसमें कोशन नमबर 44 से बात करते हैं the following is the yield structure yield दिया हुआ है people are rated money यह yield दे रखा 3 months 6 months yield दिया है तो forward rate मांगता है और क्या करेगा one year two year three years and now based on the expectation theory calculation theory yield करों का एक theory expectation theory और भी theory उसमें से एक expectation है क्या होने वाला मतलब three month के लिए investment करे six month के लिए one year के लिए two year के लिए three years के लिए अब से one year forward rate मांग रहा है in two years and three years अगर इसको मैं ऐसे बनाऊ सर हमसे क्या मांग रहा हमसे मांग रहा one year forward rate in two years मतलब सर यह one year यह two years one year forward rate one year in two years and three years मतलब सर एक तो हमको zero to one year लेना पड़ेगा ठीक है मतलब यह बला rate और एक लेना पड़ेगा zero to two तो यह second year में one year forward rate निकल गया यस वही किया होगा सायथ देखें यह one year का rate दिया है और यह two years का rate दिया है तो यह निकलेगा one year forward rate in two years मतलब add the end of one year क्या rate होना चाहिए one year forward rate in two years निकल जाएगा यह सर यह तो yes कैसे निकलेगा one point one zero one plus r2 is equal to यह तो answer रजाएगा 12 पर्शन और फिर अगर बोलेगा की तो एक two years का rate ले लेना यह दिया है एक three years का rate लेना तो यह वाला rate निकल जाएगा yes 13.52 पर यह कहां पढ़ा हुआ अल्रेडी पढ़ा हुआ अल्रेडी पढ़ा हुआ अल्रेडी रिला हुआ है आगे क्या मांग रहा है सर इसके बात आगे क्या मांग रहा है आगे मांग रहा है इफ interest rate increase 50 basis points what would be the percent change in the price of bond having maturity of five years अगर interest rate increase हो जाता है कितने percent से 50 basis points से तो बताइए bond की price में क्या change होगी अभी bond का price है 1000 अभी bond का price है 1000 और period कितना है सर पिरियाड है पास साल मतलब यार तीन साल से अबो के लिए yield कितना है 12% और तो 12% से बढ़ जाएगा yield सर इंट्रेस डेट बोला ना इंट्रेस डेट का मतलब वो yield बोलना चाह रहा है कि सर yield जो है वो 12.50% हो जाए तो बताइए क्या करेंगे discounting करना पड़े एक और bond का हम price निकालेंगे यस निकालें यस तो bond का price निकाल रहा है 1.12 है पहले सुनो कोशन अच्छा है सर मान के चलो जैट से भी है हाँ कुछ दिया नहीं है तो मालो जैट से भी तो कोशन यह है कि 5 साल बाद मिलेगा कितना बहुत अच्छा कोशन है 5 साल बाद काम को redeemable value नहीं मालो देखो कोशन कैसे किया गया कोशन यह किया गया कि 12% से discounting करने पर अभी आ रहा है 1000 रुपए तो actual में 5 साल बाद price कितना यह तो निकाला जा सकता तो पहले उन्होंने 5 साल बाद का price निकाला 1000 को 12% के सबसे future value निकाला और उन्होंने कहा कि यह है जी redeemable value यह मिल रहा 1762 उसको 12% से discounting करने से 1000 आ गया जो कि fairly price है अब इस 1762 को discounting किया 12.5% से तो यह value आ गया 972 और उसका कहना कि देखो bond का price गिर गया और कितने रुपे से गिरा वो बता दिया होगा percentage बता दिया 2.20 question बहुत अच्छा यह वाला ठीक है सर आगे चले क्या yes आगे चले ABC wants to issue कर रहा है 9% bonds redeemable in 5 years face value है 1000 और सब्द लिखा yield yield कर्व दे रखा नीचे यह interest rate लिखा जरूर है लेकिन यह interest rate नहीं ऊपर साफ साफ लिखा कि यह yield है 12% 11.62% 11.33% मतलब सर यह yield एक साल के लिए जमा करो तो 12% दो साल के लिए जमा करो तो काम हो रहा मतलब सर ऐसा नहीं जा रहा ऐसा जा रहा downward इसको क्या बलते inverted yield कर तो आपको निकालना expected market price a bond if it has a beta 1.10 due to popularity because of lesser risk ठीक है अपसी बड़ी बात है कि पास साल तक एक हजार का 9% मुद दो 90 रुपय पास साल तक मिलेगा 90, 90, 90 और डिसकाउंटिंग पास साल के लिए येल्ड है 10.80 10.80 पर्षन से डिसकाउंटिंग करना है और येल्ड लिखा है तो हमें ऐसा पास से चार चार से तीन ऐसे नहीं जाना सीधा जा सकते है मतलब हर साल उतना ही रहेगा येल्ड और फावर्ड रेट नहीं दिया है इसलिए हमने क्या किया 1.12 1.12 सर ये क्या है एक्चुल मैं पिटे बात फिर समझा देता हूं पहले साल मिलेगा 90 और फर्स्ट येर का येल्ड दिया हुआ है क्या 12 पर्षन तो यहां सीधा 12 पे जाएगा सेकेंड येर भी मिलेगा 90 और सेकेंड येर का येल्ड दिया हुआ है तो सीधा ऐसे करके ऐसे नहीं जाएगा आपका कहना सर पहले लेलना 11.62 और फिर लेलना 12 ये फावर्ड रेट होता तो करते येल्ड दिया है तो सीधा 11.62 को फिर 12 ऐसे करता समझा चुका हूँ ठीक है सर बात समझ में आगे और आंसर आ जाएगा और आंसर क्या आएगा आंसर आगे है 9.29 ये आगे है प्रेजेंट वैल्यों बॉंड बॉंड अब बॉंड का बीटा दिया है कि येर जितने मार्केट सर इस एक्चुल में ये बीटा बॉंड क्या है एक्चुली बीटा क्या होता बॉंड का बीटा क्या होता है सर बॉंड का बीटा मतलब मार्केट गिरता है तो बॉंड का प्राइस बढ़ता है याद है येल्ड के गिरने से बॉंड का प्राइस बढ़ेगा करो इसको इस टेक्निकल इश्यू आ रहा है मुझे ब्रेक लेना पड़ेगा ठीक है तो सर बॉंड का प्राइस बॉंड कितने से बढ़ेगा क्योंकि बीटा 1.10 तो मल्टिप्लाई करके सर कैसे बोल दिया 1.10 बढ़ेगा इनवर्टेड है मार्केट गिरने वाला है ये यल्ड कर इनवर्टेड रिल्ड करो मैंने आपको बता दिया इनवेश्टर विल इनवेश्ट इन शॉर्ट टाम ठीक है कहानी लिख देना question number 46 same question है बस यहाँ same है यहाँ 12% यहाँ जो सब्द दिया है present rate of interest ठीक है फिर forward rate सब्द यूच किया forward rate अगर forward rate सब्द यूच किया तो कैसे करना वो मैं आपको बता चुका हूँ yes it means कैसे करना है बिट्टे ऐसा है कि 90 तो पहले बारा इस 90 को पहले इस से discounting और फिर इस से discounting ऐसे करना अगर forward rate सब्द दिया है तो ठीक है बाकि इस question को कर लोगे ठीक है सर बास समझ में अगर बीटा से multiply कर देना तो आंसर आजाएगा 960.3 ठीक है ये question sir yield दिया forward rate निकालना कर लोगे मुझे लग रहा है कि ये note से इस पर मैं ज्यादा टाइम नहीं खराब कर सकता है आप कर लोगे ठीक है इसके अलावा अब बढ़ा है कि यार दो तिन पेज हो गए कि इस खतम हो गए कि question yes question खतम हो गया तो ठीक है ये वाला question फ्ली कि तो अच्छा नहीं लगेगा तो ये वाला आप कर लो की forward rate मांगा yield दिया है forward rate निकालना आपको आता है ठीक है तो break ले लेते हैं और break के बाद क्या करते हैं हम लोग एक वड़ी वैल्यूशन कर रहा है